हेलो दोस्तों मैं हूँ दिपिका स्वागत करती हूँ आपका अपने यूटूब चैनल हेल्द एंड यू में दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं सफेद मिर्च के बारे में वैसे काली मिर्च के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे और इसका इस्तमाल भी करते होंगे लेकिन क्या आप सफेद मिर्च के बारे में जानते हैं? आज हम सफेद मिर्च के बारे में जानते हैं सफेज मिर्च को कई तरह के पकवानों में परियोग में लाया जाता है या मसाले के रूप में रसोई घर में उपयोग में लाया जाने के साथ इसमें कई औसे दिये गुण भी होते हैं जिसकी वज़ा से या कई बिमारी के उपचार में भी परियोग की जाती है यहां आखों को स्वस्थ और पाचन पंत्र के स्वस्थ में भी बहुत लाब दायक है यहां दक्षनी मिर्च के नाम से भी जाने जाने वाली जड़ी बूटी है जो पुराने समय में चिकिस्वा पदिती में भी काम में लाई जाती थी विटामीन और अंटी ओक्सिडंट गुनों से भरपूर होती है सफेद मिर्च चलिए दोस्तों आज हम सफेद मिर्च के कुछ फायदे के बारे में जानती है सफेद मिर्च में वसा को जलाने का गुण है जिसकी वज़ा से यह फैट को कम करने में सहायक होता है इसमें कैपसेसियन नामक बदार्थ होता है जो प्रकतिक रूप से वज़न नियंतरन करने में गुनकारी सिद्ध होती है सफेद मिर्च तासीर में गरम होने के कारण बालों से रूसी को दूर करने में सक्षम होती है इसके इस्तमाल से आप अपने बालों से रूसी को दूर कर सकते हैं तथा इसके इस्तमाल से आपके बाल मजबूत होते हैं सफेद मिर्च में फ्लाबनोईट के साथ साथ विटामिन C, विटामिन A भी पाए जाते हैं जो रक्त चाप को नियंत्रित रखते हैं रक्त चाप से जोड़ी समस्चाओं से जूज रहे वैक्ती इसका नियमित सेवन करें ऐसा करने से उनको स्वास्तेलाब प्राप्त होगा यदि आप खासी गले की खराज से परिशान हैं तो सहत के साथ सफेद मिर्च का सेवन करने से आपको जल्द राहत मिलेगी इसमें एंटी बायोटिक गुन के चलते सफेद मिर्च सर्दी जुखाम खासी में राहत परदान करता है सर्दियों में इसका सेवन बहुत गुनकारी होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारे पाचन तंत्र में एक एहम किरादार निवाता है जो हमें सफेद मिर्च से भरपूर मातरा में प्राप्त होता है यहाँ खाने को पचाने के लिए बहुत जरूरी होता है सफेद मिर्च सुगर के रोग्यों के लिए बहतर मानी जाती है इसके साथ यह चाय पाच्चे को बढ़ाती है और पाचन तंत्र मजबूत करती है यदि आज सफेद मिर्च का सेवन करे तो इसमें मौजूद कैसेशियन तत्व सर तर्द में आराम दिलाता है गठिया की परिसानी से जूज रहे लोगों को भी सफेद मिर्च से बहुत रहत मिलती है क्योंकि यह अपने एंटी इफले मेटरी गुनों की वज़ा से माचपेशियों की सूजन और दर्द को दूर भगाती है दोस्तो सफेद मिर्च अपने एंटी बैक्टरियल गुनों के कारण बहुत परियोग में लाई जाती है जिसका कारणिया पेट और आँख में अलसर के बैक्टरिया को नश्ट करती है इसकी वज़े से सफेद मिर्च का सेवन पेट से संबंदित कई मिमारियों में फाइदा पहुचाता है बादाम, चीनी, सोफ और तिर्फिला के साथ मिलाकर सेवन करने से सफेद मिर्च नेतर दिष्टी में सुधार लाती है यह आखों की रोष्टी को तेज करने के लिए भी बहुत फाइदे मन बानी जाती है एक अध्यन में यहाँ पाया गया है कि सफेद मिर्च में मौजूद कैप्सिकिन कैंसर कोशिकाओं को खतम करने में सक्षम है इसमें एंटी बायोटिक गुनों की वज़ा से यह कैंसर के रोग्यों के लिए उपक्यार में गुनकारी सिध होता है सफेद मिर्च के सेवन से दिल स्वस्त रहता है और दिल के रोग होने की चांसे काफी हद तक कम हो जाती है सफेद मिर्च सरीर के अंदरूनी अंगों को बहुत फायदा पहुचाती है यह किडनी के लिए भी फायदे मंद होती है सफेद मिर्च के सबसे बहतरीन फायदा है डायबटीज को कंट्रोल करना इसके रोजाना सेवन से आपका मधुमे नियंतरन में रहता है साथी आप अगर इसे दूद के साथ पीते हैं तो आपका डायबटीज भी बहुत कंट्रोल रहता है तो दोस्तों यह थे सफेद मिर्च के कुछ फायदे मैं आसा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले साथी बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके